कर्मचारियों के लिए ई सैलरी सिस्टम शुरू किया गया है, वैसे ही अब पेंशनर्स के लिए भी ई सॉफ्टवेयर यहाँ पर तैयार किया जा रहा है। ये ई पेंशन सॉफ्टवेयर होगा। इसकी जानकारी खुद स्कूल शिक्षा बोर्ड के सचिव की ओर से दी गई है। ये पेंशन वेलफेयर एसोसिएशन के एक फ़ंक्शन में गए थे, जहाँ पेंशनर्स को संबोधित करते हुए इन्होंने ये बात कही कि अब एक सॉफ्टवेयर लाया जा रहा है। इस सॉफ्टवेयर के थ्रू पहले ही पेंशनर्स को जानकारी हो जाएगी उन्हें मिलने वाली पेंशन की, और इसके अलावा जो बाकी भी इंफॉर्मेशन रहती है वो मोबाइल फ़ोन पर ही मिल जाया करेगी पेंशनर्स को। तो एक अच्छी खबर हम कहना चाहेंगे। तो स्कूल शिक्षा बोर्ड के पेंशनर्स तो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, लेकिन दूसरी ओर एचआरटीसी पेंशनर्स काफ़ी ज़्यादा नाराज़ चल रहे हैं और नाराज़ इतने हैं कि चार जुलाई के बाद ये बड़ा आंदोलन करेंगे, चेतावनी इनकी ओर से दे दी गई है। दरअसल इनकी कई अदायगियां हैं जिनका भुगतान अभी तक नहीं किया गया है, लंबित इनके मामले चल रहे हैं। 2016 का संशोधित वेतनमान का जो फ़ायदा था वो बाकी सभी पेंशनर्स और कर्मचारियों को अन्य विभागों में मिल गया है, यानी कि जो बकाया एरियर था 2016 के संशोधित वेतनमान का वो सभी को दे दिया गया है, लेकिन एचआरटीसी पेंशनर्स अभी भी इंतजार में बने हैं, कब इसकी पहली किस्त जारी की जाएगी, ये सवाल इन्होंने किया है। इसके अलावा 60, पैंसठ, सत्तर और पचहत्तर तक जितने भी पैंसठ, सत्तर और पचहत्तर वर्ष जिन्हों जिन भी पेंशनर्स की ओर से पूरी कर ली गई है ये उम्र, पाँच, दस और पंद्रह फीसदी की बढ़ोतरी का लाभ इन्हें दिया जाए, ये भी इन्होंने मांग रखी है। दो साल से मेडिकल बिलों का भुगतान भी इनका नहीं किया गया है सरकार की ओर से, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा खफा चल खफा चल रहे हैं। तो एक बात तो ये कि देखिए, जो जिनकी उम्र पैंसठ, सत्तर या पचहत्तर वर्ष हो चुकी है तो पाँच, दस और पंद्रह फीसदी की बढ़ोतरी के साथ इन्हें पेंशन का लाभ मिलना था, ये भी नहीं मिल रहा है। दूसरी बड़ी बात ये है कि बकाया एरियर अभी तक इनके अकाउंट में नहीं आया है, और तो और मेडिकल बिलों को लेकर भी इन्हें कई समस्याओं से रूबरू होना पड़ रहा है। इस वजह से इन्होंने आंदोलन को लेकर अल्टीमेटम दे दिया है। वार्ता के लिए इन्हें बुलाया जाता है नहीं, ये आने वाले दिनों में हम देखने वाले हैं। हालांकि अभी गुंजाइश काफ़ी ज़्यादा कम हमें ऐसी लग रही है। पहले भी कई दफ़ा इनकी ओर से अल्टीमेटम दिए गए, लेकिन हुआ कुछ नहीं। मिड डे मील वर्कर्स भी देखिए बहुत परेशान हैं, और परेशानी वाली बात इसलिए है क्योंकि मार्च के बाद इनका मानदेय ही नहीं आया है। हालांकि वायदा इनसे ये हुआ था, ऐलान क्योंकि इनके लिए भी हुआ है विधानसभा सेशन के दौरान कि मानदेय में बढ़ोतरी की जाएगी, तो बढ़ोतरी के साथ मानदेय मिलना तो दूर की बात है, जो इन्हें पहले मिल भी रही थी राशि वो भी इनके खाते में नहीं आई है। सिर्फ चार हज़ार में इन्हें गुजारा करना पड़ रहा है, जो कि बहुत मुश्किल है, इसलिए इनका मानदेय बढ़ाया जाए, ये मांग इन्होंने उठाई है और समय से ये राशि इनके अकाउंट में आनी चाहिए। दूसरी मांग इन्होंने ये रखी है कि हर माह की सात तारीख को बढ़ा हुआ मानदेय इन्हें मिल जाना चाहिए। दस माह के बजाय बारह महीने के वेतन के ये हकदार हैं और सिर्फ चार हज़ार रुपये इन्हें दिए जा रहे हैं, और वो भी दस महीने ही इन्हें राशि दी जा रही है, जिस वजह से कई समस्या इनके समक्ष आ रही है। एक बात पर इन्होंने और ज़्यादा ऐतराज़ जताया है कि क्लस्टर सिस्टम में अब खाना बनेगा, तो जिस वजह से कई मिड डे मील वर्कर्स की नौकरियां भी जा सकती हैं। तो जैसे पहले व्यवस्था थी कि हर स्कूल में मिड डे मील का खाना बनाया जाता था, आगे भी व्यवस्था वैसे ही रखी जाए, ये इन्होंने शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर और मुख्यमंत्री सुक्खू से मांग उठाई है। हालांकि देखिए, हमने कारण पता किया था विभाग से कि आखिरकार किस वजह से इनका शेयर, किस वजह से इनका मानदेय नहीं आ पा रहा है, तो इसमें कारण सामने ये आया है कि जो स्टेट शेयर है वो तो विभाग के पास आ चुका है, लेकिन सेंटर से शेयर अभी तक नहीं आया है, इसका इंतज़ार हो रहा है और इसीलिए इनका मानदेय भी रुका हुआ है। पिछले 20 वर्षों से ये सेवाएं दे रहे हैं, लेकिन चार हज़ार रुपये में इन्हें गुजारा करना पड़ रहा है, जिससे ये परेशान हैं और बढ़ा हुआ मानदेय भी अभी तक नहीं मिल पाया है। फिलहाल अभी समय से इनका वेतन इन्हें दे दिया जाए वही बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि मार्च के बाद से लेकर ये तरस रहे हैं अपने मानदेय के लिए भी। देखिए, 10 जुलाई को क्योंकि उपचुनाव होना है और himachal pradesh के भी तीन विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव होने जा रहा है, जिसमें देहरा है, नालागढ़ है और हमीरपुर है, तो इस वजह से 10 जुलाई को राजपत्रित अवकाश घोषित कर दिया गया है। सरकारी विभाग, निगम, बोर्ड जितने भी यानी कि सरकार के अंतर्गत जितने भी कार्यालय आते हैं उन सभी में 10 जुलाई को राजपत्रित अवकाश घोषित हो चुका है। इतना ही नहीं, पंजाब के जालंधर में भी क्योंकि उपचुनाव होना है, इसीलिए himachal pradesh में जो भी जालंधर से संबंधित लोग रहते हैं उन्हें भी अवकाश दी जाएगी ताकि अपने मताधिकार का इस्तेमाल वहां जाकर वो कर सके। इसी प्रकार से उत्तराखंड के पंजीकृत मतदाताओं को भी यहाँ अवकाश घोषित किया गया है, वहां जाकर अपने घर जाकर ये वोटिंग कर सके। और जितनी भी प्राइवेट कंपनीज हैं उनके ओनर्स को, जो भी उनके हेड है, उन्हें अपने एम्प्लॉयज़ को अवकाश देना होगा, क्योंकि मतदान करना बहुत ज़रूरी है। अभी himachal pradesh में क्योंकि तीन ही विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव होने हैं और यहाँ से संबंधित जो भी लोग हैं उन्हें छुट्टी दी जा रही है। जैसा कि हमने कहा कि सभी विभागों में, बोर्ड में, निगम में, शैक्षणिक संस्थानों में और औद्योगिक इकाइयों में कार्यरत कर्मचारियों के लिए 10 जुलाई का अवकाश घोषित कर दिया गया है। खैर, यहाँ तो सभी सरकारी कर्मचारियों को अवकाश घोषित कर ही दिया गया है, फिर चाहे वो किसी भी जिले से संबंधित हो, लेकिन प्राइवेट कंपनीज को भी ये कंपलसरी किया गया है, ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ से संबंधित लोग जो शिमला में या अन्य जगहों पर काम कर रहे होंगे उन्हें अपने घर तक पहुँचना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होगा। तो मत अधिकार का इस्तेमाल करना बेहद आवश्यक है। देखिए, सोलहवां वित्त आयोग आज क्योंकि शिमला पहुंचा था और प्रेजेंटेशन मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से वित्त आयोग के समक्ष दी गई है, जिसमें उन्होंने himachal pradesh से जुड़ी वित्तीय परिस्थितियों पर चर्चा भी की और बारीकी से जानकारी भी दी। देखिए, कौन-कौन से मुद्दे इनकी ओर से उठाए गए हैं। पहले तो जानकारी मुख्यमंत्री ने ये दी कि सरकार ने राजस्व बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए हैं, लेकिन पानी पर लगने वाले सेस को कोर्ट में रोक दिया गया है, जिस वजह से इसमें रेवेन्यू जनरेट नहीं हो पाया है, अभी तक शुरुआत ही नहीं हो पाई क्योंकि कोर्ट में मैटर फंसा हुआ है। जबकि जंगल की वन संपदा को देश के हित में काटा नहीं जा सकता, ये भी उन्होंने जानकारी दी, यानी कि इसमें वो रेवेन्यू जनरेट करने की सोच भी नहीं सकते हैं कि यहाँ की लकड़ी को बेचकर वो पैसे कमा सके, ये संभव नहीं है। इसीलिए ये भी उन्होंने स्पष्ट किया है सोलहवें वित्त आयोग के समक्ष कि वन संपदा को देश के हित में काटा नहीं जा सकता है। मुख्यमंत्री ने रेवेन्यू डिस्फिट ग्रांट को बढ़ाने की अपील भी की है। डिजास्टर के फॉर्मूले को बदलने की ज़रूरत है, ये भी मशवरा मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से दिया गया है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि हिमाचल सरकार पर पिछले कर समेत देनदारियां सतासी हजार करोड़ तक की हो गई है, जबकि रेवेन्यू डिस्फिट ग्रांट पहले से कम कर दी गई है। इससे राज्य सरकार आने वाले दिनों में बिना केंद्रीय मदद के काम नहीं चला पाएगी। तो पूरी वित्तीय स्थिति क्या है Himachal Pradesh की, इस बारे में ब्यौरा मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से सोलहवें वित्त आयोग के समक्ष रखा गया है। लेकिन जब वित्त आयोग से मीडिया ने ये सवाल पूछा, क्योंकि जब ये बैठक हो गई थी तो सोलहवें वित्त आयोग की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और उसमें मीडिया ने सवाल पूछा है OPS को लेकर और फ्री रियायतों को लेकर, जैसे कि 1500 की राशि की हम बात करें कि कैसे केंद्र से ये सहयोग मिलेगा और क्या ये सिफारिशें फाइनेंस कमीशन की ओर से केंद्र के समक्ष रखी जाएंगी। तो बिल्कुल इस पर अच्छा रिस्पॉन्स वित्त आयोग की ओर से सामने आया है कि वो ये सिफारिशें केंद्र के समक्ष रखेंगे। बात चाहे OPS की है, 1500 की है या जो फ्री रियायतें हैं, इन्हें एड्रेस किया जाएगा केंद्र सरकार के समक्ष। इसके लिए एक नया फॉर्मूला भी तय किया जा रहा है वित्त आयोग की ओर से। हालांकि जो पिछला वित्त आयोग था उससे ये सोलहवां वित्त आयोग प्रभावित नहीं रहने वाला है, ये भी उन्होंने क्लियर किया। ये सभी राज्यों में जाएंगे, हर राज्य की प्रेजेंटेशन देखेंगे, कहाँ पर क्या कमियां हैं, किस तरह की वित्तीय परिस्थितियां हैं, उसके बाद एक फॉर्मूला तैयार किया जाएगा। उसी फॉर्मूले के तहत हर राज्य के मुद्दों को एड्रेस किया जाएगा सेंटर के समक्ष, ताकि फाइनेंशियल बेनिफिट उसी हिसाब से हर राज्य को मिल सके। तो इस पर तो ये एक बात इनकी ओर से कह दी गई थी। सोलहवें वित्त आयोग की सिफारिशें एक अप्रैल 2006 से 2026 से लागू होनी है। वित्त आयोग की सिफारिशों के तहत ही राज्यों के लिए फिर जैसा कि हमने कहा राजस्व का वितरण होना है, इसलिए सरकार की ओर से यहाँ कोई कमी नहीं रखी गई है, क्योंकि मुख्यमंत्री सुक्खू समेत सभी मंत्री पहुंचे हुए थे इस प्रेजेंटेशन के लिए पीटरहॉफ में। वहाँ पर सोलहवां वित्त आयोग आया था और प्रेजेंटेशन भी वहीं होनी थी। तो यहाँ की जो भी कमियाँ हैं या जिन भी वित्तीय परिस्थितियों से अभी सरकार जूझ रही है, एक एक ब्यौरा वित्त आयोग के समक्ष रखा गया है। और अब आने वाले दिनों में यही देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहने वाला है कि Himachal Pradesh जो कि कर्ज के तले दब चुका है, अब कैसे सेंटर की ओर से सहयोग मिलता है। फाइनेंस कमीशन का क्योंकि इसमें बहुत बड़ा रोल रहता है, फाइनेंस कमीशन की ओर से जिन मुद्दों को एड्रेस किया जाएगा सेंटर के समक्ष, उतना ही बजट का प्रावधान सेंटर की ओर से हिमाचल के लिए किया जाएगा। तो हिमाचल सरकार के साथ साथ उन वर्गों को भी राहत मिलेगी जो कि इन मुद्दों से जुड़े हुए हैं, जैसे फ्री रियायतों में 1500 की राशि तो महिलाओं से जुड़ा बहुत बड़ा मैटर है, OPS कर्मचारियों के लिए अब यहाँ पर शुरू कर दी गई है। लेकिन निर्भर करता है कि सेंटर की ओर से कितनी मदद मिलती है। ये बात भी क्योंकि मुख्यमंत्री सुक्खू ने पहले ही क्लियर कर दी है कि जो अभी हालात Himachal Pradesh के चल रहे हैं, केंद्रीय मदद के बिना ज़्यादा दिन तक काम नहीं चला पाएगी हिमाचल सरकार। उपचुनाव में देखिए कितने नामांकन रद्द हुए हैं, तो सात नामांकन रद्द हो गए हैं। ये नामांकन रद्द करने की तिथि थी क्योंकि आज कांग्रेस और भाजपा के कवरिंग कैंडिडेट के अलावा एक निर्दलीय का नामांकन भी रद्द हुआ है। अब देखिए कितने मैदान में बच गए हैं। नालागढ़ में छंटनी के बाद भाजपा से के एल ठाकुर, कांग्रेस से बाबा हरदीप सिंह और स्वाभिमान पार्टी से किशोरी लाल शर्मा, निर्दलीय हरप्रीत सिंह सैनी, विजय कुमार और गुरनाम सिंह शामिल है। ये पाँच से छः के करीब नाम जो कि अभी भी चुनावी रण में उतरने वाले हैं, यानी कि जो उपचुनाव लड़कर रहेंगे, फाइनल अब इनके नाम हो गए हैं। इसके अलावा जो बाकी कुछ और भी निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए सामने आए थे, उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया है। देहरा में कांग्रेस से कमलेश ठाकुर, भाजपा से होशियार सिंह, निर्दलीय संजय शर्मा, अरुण अंकेश सयाल, सुलेखा देवी, ये अभी भी चुनावी मैदान में पूरी तरह से डटे हुए हैं। और हमीरपुर में भाजपा से आशीष शर्मा, कांग्रेस से डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा, फिर एक नंदलाल शर्मा है, निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, प्रदीप कुमार ये भी निर्दलीय उम्मीदवार हैं, ये अभी तक मैदान में बचे हुए हैं। भाजपा से जुड़ी एक बड़ी जानकारी, जगत प्रकाश नड्डा जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, हालांकि इनका अध्यक्ष पद पर अभी कार्यकाल बढ़ाना है नहीं, इस पर फैसला होना बाकी है, लेकिन मौजूदा समय में तो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। और एक और बड़ा पद इन्हें दिया गया है, नेता सदन इन्हें बना दिया गया है। पहले पीयूष गोयल इस पद पर थे, लेकिन अब ये जिम्मेदारी जगत प्रकाश नड्डा को दे दी गई है। तो ये बड़ी बात कहना चाहेंगे हिमाचल के लिए भी। और दूसरी बात नीट को लेकर करेंगे, क्योंकि आज इस पर सुनवाई हुई और अगली सुनवाई अब आठ जुलाई को होगी। सुप्रीम कोर्ट की ओर से ये स्पष्ट कर दिया गया है कि इंक्वायरी इस बीच चलती रहेगी और अगली सुनवाई के दौरान सीबीआई की ओर से रिपोर्ट पेश की जाएगी नई गिरफ्तारियों को लेकर भी। लेकिन इस पूरे मामले में सबसे शॉकिंग बात यह है कि ग्रेस मार्क्स वाले स्टूडेंट्स के लिए दोबारा परीक्षा आयोजित करवाई गई थी, लेकिन ये ग्रेस मार्क्स वाले स्टूडेंट्स रीअपियर ही नहीं हुए। कम से कम बावन परसेंट संख्या ऐसी है ग्रेस मार्क्स वाले स्टूडेंट्स की जो परीक्षा देने ही नहीं आए, जिसके बाद शक काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है कि कहीं ये बड़ा रैकेट तो नहीं है। आखिरकार किस वजह से ये परीक्षा देने नहीं आए, क्योंकि ग्रेस मार्क्स के साथ ये सभी टॉपर्स बन गए थे, अच्छे अच्छे रैंक हासिल कर लिए थे, तो अगर काबिलियत खुद में होती दूसरी बार भी परीक्षा देने के लिए आते। तो कई तरह के सवाल अब इस पर उठ रहे हैं। हालांकि जांच में ही अब खुलासा होने वाला है कि ये कितना बड़ा रैकेट था, इसका भंडाफोड़ होकर रहेगा। इंक्वायरी के फैक्ट्स देखने के बाद ही ये पता चलने वाला है कि आखिरकार नीट की परीक्षा में कितनी बड़ी धांधली हुई है। देखिए, एक महिला एक किलो अफीम के साथ गिरफ्तार की गई है। शिमला के करवेथी गांव में इस महिला को पकड़ा गया है और एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज हो चुका है। एक और जानकारी हिमाचल पुलिस से जुड़ी हम देना चाहेंगे। दरअसल डीआईजी सेंट्रल रेंज मंडी में पहले जी शिवा कुमार थे, जो कि अब सीआईएसएफ में चले गए हैं पाँच साल के लिए, और इनकी जगह कार्यभार अब मिस सौम्या संभालेंगी, आईपीएस।